तो इस video में हम लोग पीछे पिछले video में हम लोग सिक्स तक क्वेश्चन देख लिया था और इस video में हम लोग सेवन से जो भी इस, इस चैप्टर में मतलब कि इससे जो भी सेवन सेवन का ए में होगा वो हम पूरा देख लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले बोल रहा है सातवां नंबर में निम्नलिखित में से प्रत्येक समानुपात में तो x का मान ज्ञात करना, ठीक है। तो x का मान इस तरीके से क्वेश्चन हम लोग बना चुके हैं। तो जैसे कि ये है तो आप लोग इजीली इसको सोल्व कर लेंगे। सेवन नंबर हम लोग छोड़ देते हैं, जैसे ये पहला हम देख लेते हैं, जैसे इसको लिख सकते हैं एट बटा एक्स और समानुपात का मतलब इक्वल होता है और सोलह बटे आठ, ठीक है। अब यहाँ पे इधर तिरछा तिरछी गुना होगा ब्रज गुणन, तो यहाँ पे सोलह एक्स हो जाएगा और ये आठ गुना आठ, ठीक है। अभी सोलह इधर भागा में इधर आएगा तो गुना में होगा, ठीक है। तो सोलह इधर भागा में होगा तो इधर गुना में आएगा, तो इधर तो एट गुना एट है, ठीक है। इधर सोलह आएगा बटा में तो आठ दूनी सोलह और दो चौ आठ, यानी सोलह चौ चौंसठ भी हो सकता था, तो इसलिए एक्स बराबर चार आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से हम लोग इजीली इसको सोल्व कर लेंगे। यहाँ पे बीता समानुपाती के सीधे प्रयोग पर आधारित प्रश्न, बीता समानुपाती आप लोग को बताए थे, ठीक है। तो आप लोग पीछे वाले video देखें तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पे आठवां में निम्नलिखित राशियों का मध्य समानुपाती क्या होगा, तो मध्य समानुपाती क्या होगा जो बीच में होता है, ठीक है। तो इसका मध्य समानुपाती अगर एक समान लेंगे तो जैसा कि माना बीस पाँच का मध्य समानुपाती ए है या फिर एक्स कुछ भी मान सकते हैं आप, तो बीस होगा और बीच में जो ए मान लिए तो ए होगा पाँच होगा। तो अगर इस प्रकार से तो इस प्रकार से होगा बीस अनुपात ए और फिर समानुपात ए अनुपात पाँच, क्योंकि बीतत अनुपात में अगर है तो इसका पहला दूसरा का अनुपात बराबर होगा दूसरा और तीसरा का अनुपात के। तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं बीस बटा ए और ए बटा पाँच, ठीक है, दोनों इक्वल होगा क्योंकि पहला दूसरा का अनुपात इक्वल होता है दूसरा तीसरा का अनुपात के। तो इस तरीके से लिखेंगे। और हम लोग को पता है इसको चरम पद बोलते हैं, इसको और इसको लास्ट वाला जो होता है उसको चरम पद बोलते हैं, पहला वाला और लास्ट वाला को। ऐसे प्रथम द्वितीय तृतीय ऐसे चतुर्थ पद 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 होता है। तो यहाँ पे इसको इसको गुना करेंगे तो ए स्क्वायर होगा और बीस गुना फाइव इस तरीके से होगा, ठीक है। यहाँ पे स्क्वायर इधर आएगा तो रूट में होगा, अर्थात इधर बी पच्चीस सौ और सौ का वर्गमूल यहाँ पे देखें तो दस होता है, यानी ए बराबर दस होगा, ठीक। इसी प्रकार से हम लोग इसमें अगर एक्स मानेंगे तो दो बट्टा एक्स और बराबर होगा एक्स बटे बत्तीस, ठीक है। बत्तीस दूनी चौंसठ, इधर एक्स स्क्वायर आएगा तो एक्स बराबर आठ आ जाएगा आपका, देख लीजिएगा इसको उसी तरीके से। और इसमें भी आपका इसको ए मानेंगे या एक्स मानेंगे तो ए स्क्वायर बराबर ये दोनों का गुणनफल इक्यासी आएगा तो आपका ए बराबर नाइन आ जाएगा। नाइन नंबर में किसी अनुपात में पहला तीसरा और चौथा पद क्रमशः यहाँ पे ये देखिए पहला और तीसरा और ये चौथा पद दिया हुआ है, तो दूसरा पद ज्ञात करना है। तो अगर चारों पद है, ठीक है, तो अनुपात में है तो इस तरीके से जो दूसरा पद है उसको हम लोग एक्स मान लेंगे अगर, तो यहाँ पे एक्स होगा और चार पद है तो ये समानुपात में होता है, ठीक है। तो ये समानुपात विधि से इसको बनाएंगे तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से समानुपात में होगा, तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं अनुपात को पंद्रह बटा एक्स, समानुपात का मतलब इक्वल बटा चौबीस बटा सोलह, तो यहाँ पे तिरछा तिरछे गुना करेंगे तो चौबीस एक्स और पंद्रह गुना सोलह, चौबीस इधर इंटू में इधर आएगा तो डिवाइड में होगा, तो इधर हम लोग काट छाट करेंगे, जैसे छः चौ चौबीस, चार चौ सोलह, तीन दूनी छः और दो दूनी चार, तीन पच्चीस पंद्रह और पाँच दूनी दस, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच दूनी दस आपका, और दस नंबर जो क्वेश्चन है ना वो ठीक इसी प्रकार से नाइन नंबर जिस तरीके से है उसी प्रकार से टेन नंबर भी क्वेश्चन है। जैसे कि यहाँ पे देखिए किसी अनुपात में पहला, दूसरा और चौथा दिया हुआ है, तो आपको इसमें तीसरा बोल रहा है तो तीसरा एक्स मान लेंगे, ठीक है। जैसे सोलह हुआ पहला और अट्ठारह दूसरा और चौथा आपको दिया हुआ है, यानी तीसरा अगर एक्स मान लेंगे तो इस तरीके से होगा, ठीक है। तो इस तरीके से तिरछा तिरछे गुना करके हम लोग बना लेंगे, तो ये बन जाएगा आपसे। और ग्यारह में नीचे दिए गए राशियों का तृतीय समानुपाती ज्ञात करना है। तो जो जो सतत अनुपात में होते हैं उसमें जो आपका तीसरा पद, जैसे अगर एक छः है और एक आपके सामने बारह है और एक चौबीस है, ठीक है, तो इसको बोलेंगे तृतीय, ठीक है, तृतीय तृतीय समानुपाती इसी को बोलेंगे, इसको मध्य, बीच वाले को मध्य अनुपाती बोलते हैं, ठीक है। तो ये होता है। तो इस अगर ऐसा बोल रहा है तृतीय समानुपाती, इसका मतलब ये सतत अनुपात में होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे तीन होगा और ये छः है, तो इसका तृतीय अनुपाती अगर हम एक्स मान लेंगे, यहाँ पे कुछ एक्स होगा, तो यहाँ पे देखिए माना तृतीय समानुपाती अगर एक्स है तो तीन और छः यहाँ पे एक्स होगा। अब एक्स है तो ये तो अगर सतत अनुपात में है तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, क्योंकि पहला दूसरा का अनुपात दूसरा तीसरा का अनुपात दोनों इक्वल होंगे, तो तीन बटा छः बराबर होगा छः बटा एक्स के। इधर तिरछा तिरछे गुना कर देंगे तो थ्री एक्स और छः जगह छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। थ्री एक्स और बराबर छत्तीस हो गया, थ्री इधर इंटू में इधर आएगा डिवाइड में, तो बारह तीन छत्तीस एक्स बराबर आपका बारह आएगा तृतीय पद। तो तृतीय समानुपाती यहाँ पे एक्स मान लेना है ये बटा वाला में, ठीक है। तो ये आपका पहला में तीन है, तीन बटे एट है और दूसरा में दो बटा तीन है और तीसरा हम लोग एक्स मान लिए, तो इसको अगर इस तरह से सतत अनुपात में तो इसका बटा ये, ठीक है, इक्वल होगा इसका बटा ये, तो इसका बटा में ये और इक्वल होगा दो बटा तीन बटा में एक्स, कुछ नहीं नीचे तो एक लिख दिए। अभी इतना भागा में इसको हम लोग पहले समझाए, जैसे तीन बटे आठ के नीचे वो है अर्थात वो भागा में है, ठीक है, दो बटे तीन है, तो इसको गुना में बदलेंगे तो तीन ऊपर चल जाएगा, दो नीचे आ जाएगा, ठीक है, यानी तीन ऊपर यानी तीन तीन नौ और दो नीचे आठ दूनी सोलह, तो ये तीन ऊपर में चल जाएगा और ये दो नीचे में हो जाएगा, गुना हो जाएगा, तो तीन तीन नौ आठ दूनी सोलह, और उसी प्रकार से एक ऊपर जाएगा, ये एक्स इधर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीन तिया नौ और आठ दूनी सोलह, ठीक है, या थ्री एक्स, तो नौ तिया सत्ताईस एक्स होगा, ठीक है, और इधर आठ दूनी सोलह है तो सोलह दूनी बत्तीस होगा, ठीक, ये बत्तीस है और सत्ताईस इधर इंटू में इधर आएगा डिवाइड में, यानी बत्तीस बटे सत्ताईस आपका आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बारह नंबर में निम्नलिखित में कौन वितत सतत मतलब अनुपाती है, अगर वितत या फिर सतत अनुपाती है तो पहला दूसरा का अनुपात दूसरा तीसरा का अनुपात दोनों इक्वल होना चाहिए। इसी तरीके से हम लोग चेक करेंगे तो पहला में सोलह यहाँ पे तीन नौ सत्ताईस, इसको देख लेते हैं बटे में करके, ठीक है, पहला दूसरा तो तीन बटे नौ इक्वल होगा दूसरा तीसरा का नौ सत्ताईस, तीन तीन नौ नौ तीन सत्ताईस, दोनों एक बटे तीन आता है, इसका मतलब ये जो है वो सतत अनुपात में है, ठीक है। ठीक उसी प्रकार से तीसरा चेक करेंगे और बाकी सब आप चेक कर लीजिए, जैसे चार आठ है, चार बटे आठ, आठ बटे बत्तीस, तो यहाँ पे चार दूनी आठ आता है, आठ चौ बत्तीस आता है। ये दोनों इक्वल नहीं है क्योंकि एक बटे दो है, एक बटे चार है। यहाँ पे काटने से पता चला इक्वल नहीं आता, चार आठ बत्तीस अनुपात में नहीं है, ठीक है। वितत अनुपात यहाँ पे लिखना, सतत अनुपात में नहीं है। तो तेरह में नीचे दिए गए राशि सतत अनुपात में हो तो प्रत्येक स्थिति में x का मान हमको ज्ञात करना है। तो सतत अनुपात में तो वही विधि जो हम लोग स्टार्ट टाइम यूज किए थे, जैसे कि यहाँ पे नौ एक्स और पच्चीस सतत समानुपात अनुपात में है अगर, तो हम लोग नौ बटे एक्स, एक्स बटे पच्चीस के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद तिरछा तिरछे गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर और पच्चीस गुना नौ करेंगे, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर पच्चीस गुना नौ, स्क्वायर इधर आएगा रूट में आता है, इक्वल है तो इक्वल किधर आएगा तो रूट में, तो यहाँ पे रूट आ गया पच्चीस का वर्गमूल पाँच और नौ का तीन होता है, अर्थात पंतिया पंद्रह, दोनों को गुना करके भी निकालेंगे तो पंद्रह ही आएगा। तो ठीक इसी प्रकार से ये सब आपसे बन जाएगा। और यहाँ पे चौदह नंबर एक मानचित्र है जिस जो एक हज़ार किलोमीटर को दो सेंटीमीटर से दर्शा दर्शाते हुए बनाया गया। एक हज़ार किलोमीटर को अगर दो सेंटीमीटर से दर्शाया गया तो जाहिर सी बात है एक सेंटीमीटर को पाँच सौ किलोमीटर से उसका होगा एक, एक सेंटीमीटर का। तो यदि दो स्थानों के बीच की दूरी अगर टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है तो उनके बीच की वास्तविक दूरी क्या होगा, तो इसका वास्तविक दूरी एक सेंटीमीटर पाँच सौ, तो इससे पाँच सौ से गुना कर देंगे। जैसे यहाँ पे दो सेंटीमीटर एक हज़ार किलोमीटर, तो एक सेंटीमीटर पाँच सौ किलोमीटर को दर्शाता है, इसलिए टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर जो होगा वो टू पॉइंट फाइव गुना पाँच सौ किलोमीटर को प्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पे बारह सौ पचास गुना करेंगे तो आपका आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पाँच पच्चीस पच्चीस के पाँच, पाँच दूनी दस दो बारह, ठीक है। एक अंक बाद दशमलव देंगे तो यहाँ पे बारह सौ पचास होगा और एक जीरो का वैल्यू नहीं, दशमलव के बाद किलोमीटर होगा, या फिर यहाँ पे बारह सौ पचास किलोमीटर होगा, या फिर हम इसको समानुपात विधि से बना सकते हैं, क्योंकि एक हज़ार किलोमीटर और दो सेंटीमीटर का अनुपात जितना आएगा उतना हमारा जो सेंटीमीटर में दिया हुआ है दोनों उसका भी अनुपात आएगा। तो इसका तो हम लोग को पता नहीं है, ठीक है, ये पता नहीं है आपका एक हज़ार और दो किलोमीटर वाला दिया हुआ है, इधर आपका जितना टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है तो इसका हमको निकालना है, ठीक है। तो उसको हम लोग एक्स मान लेंगे, ठीक है। जो बोल रहा है वास्तविक दूरी क्या है तो उसको हम लोग एक्स मान लेंगे, ठीक। यहाँ पे आपका ये सेंटीमीटर, ये एक हज़ार किलोमीटर का जितना अनुपात होगा वहाँ पे जो वास्तविक है इसका जो सेंटीमीटर दिया हुआ है उसका वास्तविक का अनुपात और इसका दोनों का सेम होगा। तो यहाँ पे पता ही होगा अनुपात वाले विधि, तो यहाँ पे एक्स होगा, इसके बट्टा में इसको लिखेंगे, इसके बट्टा में इसको लिखेंगे। तो यहाँ पे एक्स एक हज़ार बटे दो एक्स बटे टू पॉइंट फाइव, तिरछा तिरछे गुना करेंगे तो आपका इधर एक हज़ार गुना टू पॉइंट फाइव, इधर टू एक्स आया, टू इधर इंटू में इधर आएगा डिवाइड में होगा, तो डिवाइड करेंगे तो पाँच सौ भी आएगा, पाँच सौ गुना इतना करेंगे तो ऊपर इतना ही था तो आपका बारह सौ पचास आ जाएगा।
और पंद्रह में एक रेलगाड़ी सेम उसी तरीके से आप यहाँ पे जितना भी क्वेश्चन उसी तरीके से एक रेलगाड़ी पाँच घंटे में तीन हज़ार किलोमीटर दूरी तय करता है। तो पाँच घंटे में तीन हज़ार किलोमीटर, तो इसका जो अनुपात आएगा वो, और यदि रेलगाड़ी की चाल जो है वो आठ घंटे, गाड़ी आठ घंटे में कितनी दूरी तय करेगा, चाल जो है वो स्थिति स्थिर है मतलब समान है, तो पाँच घंटे में अगर तीन सौ किलोमीटर तो आठ घंटे में जितना भी तय करेगा इस दोनों का अनुपात इक्वल होगा। तो अगर इसको एक्स मानेंगे तो इसका अनुपात इसका समानुपात होगा आठ अनुपात एक्स का। तो इसको बटे के रूप में लिखेंगे पाँच बटे तीन सौ बराबर समानुपात का मतलब होता है आठ बटे एक्स, तिरछा तिरछी इसको गुना करेंगे तो पाँच एक्स और इधर आठ गुना तीन सौ होगा, पाँच इधर इंटू में इधर आएगा, देखिए डिवाइड में पाँच छः का तीस यानी एक शून्य भी है साठ हुआ और छक्का अड़तालीस यानी चार सौ अस्सी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे चार सौ अस्सी होगा। तो आता है आठ घंटे में चार सौ अस्सी किलोमीटर दूरी तय करेगी। यहाँ पे आप इस तरह से बना सकते हैं पाँच घंटा और आठ घंटे, यानी घंटे घंटे का अनुपात और किलोमीटर किलोमीटर का अनुपात दोनों इक्वल ही होता है, हम लोग पीछे बेसिक में भी पढ़े थे। तो इस प्रकार से बनाएंगे तो आपका इतना ही आंसर आएगा। और आपका सोलह नंबर में यदि छः कटोरियों का मूल्य नब्बे रुपया है तो छः कटोरी का मूल्य नब्बे रुपया है तो दस कटोरी का जितना भी मूल्य होगा इस दोनों का अनुपात और इस दोनों का अनुपात इक्वल होगा। यहाँ पे छः माना कि अभी इस मूल्य जो है वो एक्स है तो इसका छः नब्बे का अनुपात जो आएगा इक्वल होगा दस एक्स का अनुपात, इसका तो पता नहीं है, तो एक्स माना हुआ है यहाँ पे, तो छः बटे नब्बे इसको इक्वल होगा यहाँ पे और दस बटे एक्स, तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो नब्बे गुना इधर दस, इधर आपका सिक्स एक्स, एक्स इधर ही लिखना चाहिए, ठीक है, इसलिए इधर ही लिखते हैं बार बार। यहाँ पे एक्स सिक्स जो है इंटू में इधर आएगा डिवाइड में, तो यहाँ पे देखिए तीन दूनी छः और पाँच दूनी दस, और यहाँ पे तीन से इसको काटेंगे तो तीस तिया नब्बे, अब ऊपर तीस और पाँच बचा तो तीस पाँच गुना करेंगे डेढ़ सौ आएगा, तो दस कटोरे का मूल्य डेढ़ सौ रुपया होगा। किसी आयताकार मैदान की लंबाई यहाँ पे देखिए चौड़ाई, लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पाँच अनुपात तीन के अनुपात में है, तो यदि मैदान की लंबाई साठ मीटर हो तो इसकी चौड़ाई, तो यहाँ पे देखिए लंबाई साठ है और यहाँ पे लंबाई पाँच है, पाँच से कितना गुना है बारह पच्चीस साठ, तो ये भी बारह ही गुना होगा, तीन बारह बारह तिया छत्तीस होगा। जैसे इसको अगर एक मीटर मान लेंगे तो यहाँ पे पाँच अनुपात तीन होगा, ठीक है, और इसका जो अनुपात होगा साठ मीटर और इसका दोनों का इक्वल होगा, तो इस सब अनुपात होगा एक्स मान लें इस तरीके से, ठीक है, तो पाँच बटे तीन और साठ बटे एक्स। अब यहाँ पे तिरछा तिरछी गुना हुआ तो पाँच एक्स साठ गुना तीन ये हुआ। अब यहाँ पे पाँच इंटू में इधर आएगा डिवाइड में तो पाँच से कटेगा बारह पच्चीस साठ, बारह तिया छत्तीस मीटर आपका आंसर हो गया। अब यहाँ पे अठारह एक कार पच्चीस लीटर पेट्रोल में इतना किलोमीटर चलता है, ठीक है, पच्चीस की पच्चीस लीटर में इतना किलोमीटर, और आगे हम चाहे जितना भी लीटर का निकालें, सौ लीटर पाँच सौ लीटर, तो वो जितना भी किलोमीटर चलेगा उस दोनों का अनुपात और इस दोनों का अनुपात इक्वल ही होगा। तो आगे बोला तीस लीटर पेट्रोल में यह कार कितने दूरी तय करेगा, तो सपोज एक्स करेगा दूरी तय, तो इसका इसका अनुपात और इसका एक्स का अनुपात दोनों इक्वल ही होगा। तो यहाँ पे एक्स किलोमीटर हमने मान लिया, तो यहाँ पे पच्चीस डेढ़ सौ का अनुपात और तीस एक्स का अनुपात दोनों इक्वल होगा।
तो इसको पच्चीस बटे डेढ़ सौ, तीस बटे एक्स लिखेंगे तो यहाँ पे तिरछा तिरछे गुना होगा पच्चीस एक्स और डेढ़ सौ गुना तीन सौ, इधर पच्चीस इंटू में इधर आएगा डिवाइड में, तो आप इधर काटिएगा तो आपका यहाँ पे पा पचे पा पचे पच्चीस और तीन पचे पंद्रह, पच्चीस छक्का यहाँ पे डायरेक्ट डेढ़ सौ कटा हुआ है, ठीक है। तो तीस गुना छः, छः तीन अठारह, एक सौ अस्सी, अतः तीस लीटर पेट्रोल में कार एक सौ अस्सी किलोमीटर दूरी तय करेगी। लास्ट क्वेश्चन ये आपका है, इसमें बोला है एक मिश्रण में दूध एवं पानी का अनुपात तीन अनुपात दो है, ठीक है। तो यदि मिश्रण में पानी की मात्रा दस लीटर है, ये वाला पानी की मात्रा दस लीटर दिया हुआ है, यहाँ पे यही तो पानी है, ठीक है। तो देखिए दो पचे दस, पाँच गुना है, तो आपका दूध भी पाँच गुना होगा तीन से, क्योंकि तीन दूध ये है और ये है, तो दूध भी पाँच गुना ही होगा। दो पचे दस तो तीन पचे पंद्रह ही होगा ये भी, ठीक है। तो यहाँ पे पहले पानी का दिया हुआ है, तो हम लोग शुद्ध दूध की मात्रा ज्ञात करना है, तो शुद्ध दूध की मात्रा अगर एक्स है तो तीन अनुपात दो यहाँ पे दिया हुआ है, समानुपात होगा, पानी इधर भी होगा, सबसे पहले इधर है दूध, ठीक है, तो इधर भी सबसे पहले दूध ही होगा, पानी है तो यहाँ पे पानी, तो ये दोनों का अनुपात, इस दोनों का अनुपात दोनों इक्वल होगा, तो अनुपात को बटे के रूप में लिखेंगे, तीन बटे दो इक्वल एक्स बटे दस। अब यहाँ पे तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो टू एक्स और यहाँ पे तीस हुआ दस या तीस, और यहाँ पे दो इंटू में इधर आएगा डिवाइड में, तो दो से तीस में अगर दो में भा, दो से भागा देंगे तो आपका पंद्रह आएगा। अतः शुद्ध दूध की मात्रा जो होगा वो पंद्रह लीटर होगा। उम्मीद करते हैं इतना क्लियर हो गया होगा। चैनल पर नए तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलता है आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।